Hello everyone, welcome my YouTube channel. दोस्तों, अमेरिका और ब्रिटेन ने ईरान समर्पित यमन के हूती संगठन पर हमला किए जाने के बाद हूती संगठन की ओर से बड़ी प्रतिक्रिया आई है। हूती संगठन ने कहा है, अमेरिका और ब्रिटेन के इस हमले का हम बदला बहुत बड़े तर और कड़े तरीके से लेने वाले हैं और हम कसम खाते हैं इस हमले का बदला हम बहुत जल्द ही लेने वाले हैं। आगे ईरान समर्पित हूती संगठन ने कहा है कि अमेरिका और ब्रिटेन के ये हमले हमारे मकसद को नहीं तोड़ सकते और ना ही हमारे जो जज्बा है उसे ख़त्म कर सकते। जो हमारा मकसद है gaza को सपोर्ट करना और हम इसराइल के खिलाफ gaza को सपोर्ट करते रहेंगे। दोस्तों, आपको बता दूं, सबसे पहले जो अमेरिका की जो चौकी, सैन्य चौकी है टावर बाईस, जो जॉर्डन में मौजूद है सीरिया और इराक की बाउंड्री पर, तो इस पर हमला किया गया था, जिसमें क्या हुआ था, तीन अमेरिकी सोल्जरों की मौत हो गई थी और चौंतीस से ज़्यादा इसमें घायल हो गए थे। तो इसके बाद अमेरिका की ओर से बड़ी प्रतिक्रिया आई थी। अमेरिका ने कहा था कि हम इस जो हमला हुआ है इसका बदला हम ज़रूर ही लेंगे। और जो वहाँ के राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा था, उन्होंने एक ऑफिशियल नोटिस भी जारी करा था और प्रेस को बताया था कि हम इसके हमला सीरिया और इराक में लगातार हमले किए करेंगे। और उन्होंने बताया था जी जो हमला किया गया ईरान समर्पित चरमपंथियों द्वारा किया गया था। इस बात की किसी, हालांकि ईरान ने इस बात को पूरी तरीके डिनाई किया था कि ईरान ने कहा था हमारा इसमें कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। और उसके बाद अमेरिका ने इराक और सीरिया पर यह हमला किया है और उसके अगले दिन उन्होंने हूती संगठन, जो यमन का हूती संगठन, इस पर भी हमला किया है। यानी उसने तेरह जगहों पर कुल छत्तीस ठिकानों को निशाना बनाया है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा लोगों को नुकसान हुआ है। तो ये यमन के हूती संगठन पर भी हमला किया गया है। दोस्तों, इसके जवाब में अगर हम आपको बताएं, जो यमन के सैन्य प्रवक्ता हैं, सेना के प्रवक्ता हैं याह्या सारी, तो इन्होंने भी एक जवाब दिया है। इसे लेकर उन्होंने बताया है कि जो यमन की राजधानी साना है, सना है, इसमें कुल अड़तालीस हमले किए गए हैं और अमेरिका और ब्रिटेन इस तरीके का जो हमले कर रहे हैं, इस तरीके के हमले करके हमारे मनोबल को नहीं तोड़ सकते और जल्दी हम इसका बहुत कड़े तरीके से जवाब देने वाले हैं। और हम कसम खाते हैं कि ऐसा हम जब तक अपने मकसद में जो हमारा मकसद है, हम उस मकसद में कामयाब नहीं हो जाते और तो हम इसी तरीके से हमले करते रहेंगे। आपको बता दूं, इसराइल द्वारा लगातार gaza पर अटैक किया जा रहा है, जिसमें बहुत सारे फिलिस्तीनियों को मार दिया जा रहा है। और इसके जवाब में हूती संगठन लाल सागर में अमेरिका और ब्रिटेन और कनाडा जो भी इसराइल को समर्थन समर्पण समर्थन कर रहे हैं, उसका क्या कर रहे हैं ये लोग, उनके व्यापारिक जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं। याह्या सारी ने आगे कहा, इसी तरीके से हम अमेरिका के जो इसराइल समर्थन दे रहा है, इसी तरीके से हम इन जहाज़ों को निशाना बनाते रहेंगे। जब तक ये हमले इसराइल gaza पर करने बंद नहीं होता तब तक हम हमले करते रहेंगे और अमेरिका और ब्रिटेन इस तरीके के जो फालतू के हमले करके हमारे मनोबल को नहीं तोड़ सकते। ये बात याह्या सारी द्वारा कही गई है। और उन्होंने कहा ये ब्रिटेन ने और जो अमेरिका ने ये हमला किया है, इसका जवाब हम बहुत जल्द ही देने वाले हैं।
दोस्तों, आगे आपको बता दूं, ब्रिटेन के रक्षा मंत्रालय ने बताया था कि उन्होंने हूती संगठन के रॉयल एयरफोर्स टाइफून विमानों और टोही ड्रोन संचालित करने वाली मिसाइलों को अपना निशाना बनाया है। इसके अलावा एएफपी की रिपोर्ट के अनुसार यूएस सेंट्रल ने कमांड द्वारा भी ये इस बात की जानकारी दी गई थी कि उन्होंने हूती संगठन की जो मिसाइलें थी उन मिसाइलों को नष्ट कर दिया है। तो ये बातें अमेरिका की जो यूएस सेंट्रल कमांड है उसकी द्वारा ये जारी करी गई थी। इससे पहले अमेरिकी अधिकारियों ने बताया था उन्होंने छत्तीस हूती हमले, छत्तीस हूती संगठन पर हमले किए हैं और उनके बहुत सारा नुकसान कर दिया है। तो ब्रिटेन और अमेरिका ने ये मिलकर हमले किए थे। इसके अलावा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दो फरवरी को इराक और सीरिया पर अमेरिका द्वारा हमला किया गया था और उसके अगले दिन उनका हमला ये ईरान ईरान में किया गया, सॉरी ईरान समर्पित हूती संगठन पर यह हमला किया गया है। और यह हमला जो अमेरिका का मानना था ईरानी ईरानी मिलिशियन और ईरानी रिवोल्यूशनरी गार्ड के खिलाफ ये हमला है। तो उन्होंने ये जो इराक और सीरिया में हमला था इसके बारे में ये बात कही थी। तो इसके अलावा जो जो बाइडेन है इन्होंने भी इस बात की जानकारी दी थी। उन्होंने यूएस सेंट्रल कमांड द्वारा ये बताया गया था किस तरीके से उन्होंने पिचासी टारगेट्स बनाए थे और इन्होंने ये बताया था कि ये जो हमला था ये इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कॉर्प्स के खिलाफ ये हमारा हमला था। इसके जवाब में आपको बता दूं, अब हूती संगठन का कहना है कि हम इन हमलों का जवाब बहुत जल्द लेने वाले हैं। हूती संगठन का बस इतना सा मानना है, जो लोग इसराइल को समर्थन कर रहे हैं, चाहे अमेरिका हो, कनाडा हो, ब्रिटेन हो, तो उन सबके हम व्यापारिक जहाज़ों को इसी तरीके से निशाना बनाते रहेंगे। जब हूती संगठन का कहना है इसराइल समर्थन करने वाले जितने भी देश हैं हम उनके जहाज़ों को इसी तरीके से निशाना बनाते रहेंगे जब तक कि इसराइल gaza में फिलिस्तीनियों को मारना और हमले करना बंद नहीं करते। आपको बता दूं, स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक gaza में अब तक सत्ताईस हजार से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं और इसके अलावा लगभग चौंसठ हज़ार से ज़्यादा लोग घायल हो चुके हैं और पलायन कर चुके हैं और इधर उधर बेचारे परेशान फिर रहे हैं। दोस्तों, उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।